फ्रेंड्स, तो आज मैं बनाऊंगी aloo soyabean की सब्जी। और aloo soyabean की aloo soyabean की सब्जी बहुत ही सिंपल तरीके से बनाऊंगी। तो देखिए यहाँ पे कच्चे आलू हैं, इसको मैंने ऐसे काट लिया है छोटे छोटे पीसेस में, ना ज़्यादा छोटे हैं ना ज़्यादा बड़े हैं, तो मीडियम साइज़ के हैं। तो इसको मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू को काट के अच्छे से पानी में रख दिया है। और यहाँ पे देखिए मैंने सोयाबीन को दस मिनट तक गर्म पानी में इसको छोड़ दिया था मैंने। तो देखिए कितने ज़्यादा जो सॉफ्ट हो गए हैं, आप देख सकते हैं अच्छे से हो गया है, सॉफ्ट हो गया है। तो इसको पानी में से निकाल के सारा पानी निचोड़ के हम इसको रख लेंगे। तो चलिए इसको साइड कर देते हैं। और हमें जो चाहिए मसाले के लिए, आप देख सकते हैं, एक बड़ा साइज़ का प्याज लिया है मैंने, एक बड़ा साइज़ का टमाटर लिया है और पाँच छः मैंने यहाँ पे लहसुन को बारीक बारीक काट लिया है, दो सूखी लाल मिर्च ली है, एक तेज़पत्ता, आधा चम्मच जीरा। तो बस हमें यही चाहिए। और इसमें जो मसाले लगेंगे आप देख सकते हैं, लाल मिर्च लेंगे एक पाव एक चम्मच, और यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। और यहाँ मैं मिक्स मसाला यूज़ करती हूँ, तो तीन चम्मच यहाँ मिक्स मसाला लेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो आलू को हम थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आलू को हमें फ्राई कर लेना है। तो गोल्डन होने तक इसको हमें फ्राई करना है, गोल्डन ब्राउन होने तक। तो इसको दो तीन मिनट हम इसको फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आलू को हमने गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई कर लिया है। देख सकते हैं आप इसमें कलर कितना अच्छा है। तो इसको हम निकाल लेते हैं। आलू फ्राई होके निकल चुके हैं। इसी तरीके से हमें फ्राई करना है आलूओं को। और इसी तेल में, सेम तेल में देखिए हम सोयाबीन को भी फ्राई कर लेते हैं। इसको मैंने पानी से अच्छे से निचोड़ लिया है और इसको हम फ्राई कर देते हैं। इसको भी दो से तीन मिनट लगेगा। आप मीडियम फ्लेम पे इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लीजिए। तो इसको हम गोल्डन फ्राई होने तक इसको पका लेते हैं। इसको भी हमने अच्छे से सोयाबीन को भी फ्राई कर लिया है। देख सकते हैं कलर इसका चेंज हो गया है सोयाबीन का। तो इसको भी हम निकाल लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, उसी में मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया है और इसमें मैं तेल अच्छे से गर्म हो गया है, जीरा डाल देती हूँ और एक तेज़ पत्ता डाल देती हूँ और दो सूखी लाल मिर्च डाल देती हूँ। तो इसको थोड़े से हम चटकने देते हैं जीरा को। और जीरा भी हो गया है अच्छे से। और थोड़ा सा मैंने लहसुन लिया था, वो लहसुन भी डाल देती हूँ मैं। तो बहुत ही सिंपल तरीके से सब्ज़ी बनाई है इसकी, बहुत ही टेस्टी बनती है aloo soyabean की सब्ज़ी। तो देखिए लहसुन भी डाल दिया है, अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो लहसुन भी पक के तैयार है हमारा। अब यहाँ पे हम एक बड़ा साइज़ का प्याज डाल देते हैं।
प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेते हैं। चलिए इसको दो मिनट तक पका लेते हैं, फिर इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, प्याज का कलर भी जो है चेंज हो गया है, तो यहीं पे मैं टमाटर ऐड कर देती हूँ। इसको मिक्स कर लेते हैं इसमें, और यहीं पे मैं मसाले भी ऐड कर देती हूँ। तो यहाँ देखिए नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल रही हूँ मैं, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मैं यहाँ मिक्स मसाला यूज़ कर रही हूँ, इसमें हल्दी धनिया सब दिया रहता है। तो यहाँ पे मैं दो चम्मच मिक्स मसाला डाल रही हूँ। तो इसको मिक्स कर लेते हैं और इसको टमाटर सॉफ्ट होने तक इसको पका लेते हैं। तो तीन से चार मिनट तक इसको लो फ्लेम पे मसाले को भून लेंगे, जिससे कि टमाटर भी सॉफ्ट हो जाएंगे और मसाले भी अच्छे से भून के तैयार हो जाएंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल लेती हूँ ताकि मसाले जो है जले ना। इसको मैं अच्छे से पका लेती हूँ। तो इसको तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम पे पका लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मसाले को मैंने ढक के दो से तीन मिनट तक पका लिया है। तो अच्छे से टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं और मसाला भी भुन के तैयार है, आप देख सकते हैं। और इसमें मैं आलू और सोयाबीन को ऐड कर देती हूँ। तो इसको मिक्स कर देते हैं मसालों में, अच्छे से मिक्स हो जाएगा ये। थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ एक गिलास के आसपास, और यहाँ पे इसको मैं ढक के पका लेती हूँ। तो अच्छा सा एक बॉयल आने देते हैं और फिर मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, सब्जी को मैंने ढक के पाँच से छः मिनट तक लो फ्लेम पे पका लिया है। फाइनली देख लेते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, कलर देख सकते हैं आप कितना अच्छा कलर आया है इसका। और इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है एक बार और। तो सब्जी बन के फ्रेंड्स तैयार है, आप देख सकते हैं। और मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए आलू अच्छे से पक गया है, अच्छे से कट हो रहा है आलू। तो देखिए फ्रेंड्स, सब्जी बन के तैयार है। ऐसे ही आप सिंपल तरीके से सब्जी को बना सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.